बहुत सारे बैंक खाते आरबीआई जब्त करने जा रहा है, ऑफिशियल नोटिस भी अनाउंस कर दिया है। जिन खातों में वो कमियां मिली जो इस नोटिस के अंदर बताई गई है, तो 1 जनवरी 2025 के बाद में आरबीआई उन खातों पे एक्शन लेना स्टार्ट कर देगा, कार्रवाई करना स्टार्ट कर देगा। तो क्या क्या कमियां नहीं होनी चाहिए, तो सारी बातें आपको मैं शॉर्ट में बता देता हूं बिना टाइम खराब करें। देखिए, पहली चीज ये बता दी कि अगर कोई भी ऐसा बैंक खाता है जिसमें एक साल से ज्यादा कोई लेन देन हुआ ही नहीं है, बिल्कुल सुन पड़ा है खाता, ना पैसा आया है ना गया है, एक साल से ज्यादा हो चुका है, चाहे वो बैंक खाता कोई स्कॉलरशिप के लिए ही क्यों ना खुलवाया हो, जैसे कॉलेज के जो बच्चे होते हैं, स्कूल के जो बच्चे होते हैं, स्कॉलरशिप लेने के लिए कोई बैंक खाता उन्होंने खुलवा लिया, लेकिन एक साल से अगर उन खातों में कोई लेन देन नहीं हुआ है तो आरबीआई अब 1 जनवरी 2025 के बाद उनके ऊपर कार्रवाई करना स्टार्ट कर देगा ऑफिशियल नोटिस के अंदर। पहली बात यह बताइए। दूसरी बात यह बताइए इसके अंदर, इस नोटिस के अंदर, कि अगर किसी भी बैंक खाते के अंदर कोई भी गलती है, कोई भी गलती है तो उस खाते को क्या किया जा सकता है, उसके ऊपर भी एक्शन लिया जा सकता है। कोई भी किसी भी तरह की अगर गलती मिलती है तो काफी सारे खाते ऐसे देखे गए हैं बैंकों के अंदर, चाहे कोई भी बैंक हो, कोई बहुत सारे खाते ऐसे देखे गए हैं जो खाता धारक, जो बैंक के पास में जो डिटेल है और खाता धारक के साथ में उसकी पहचान मेल नहीं खाती है। किसी का आधार कार्ड में नंबर गलत है, किसी का पैन कार्ड में नाम गलत है, पहचान गलत है, खाते में कुछ और है, रियल में आदमी कुछ और है। तो जो ये पहचान की गड़बड़ चल रही है ना, खाता और खाता धारक के बीच में जो भी पहचान की गलती चल रही है, जो भी गलतियां हैं खाते के अंदर और पहचानकर्ता के बीच में, अगर ऐसा कुछ मिला तो उन खातों को भी जब्त कर लिया जाएगा, यानी कि 1 जनवरी 2025 के बाद में एक्शन ले सकती है। तीसरी बात बताइए कि अगर कोई ऐसा खाता है जिसमें लिमिट से ज्यादा पैसा है, लिमिट से ज्यादा पैसा है, यानी कि पैसा आ तो रहा है, कोई निकलवा नहीं रहा है। जैसे किसी ने स्कॉलरशिप के लिए काफी सारे जो स्कूल के अंदर, कॉलेज के अंदर है ना, बैंक जो क्या करती है, अपना जीरो बैलेंस पे खाता खोल देती है। जीरो बैलेंस पे कोई खाता तभी खुलता है या तो वो आदमी कोई गरीब है, या बैंक ने कोई ऐसा ऑफर देके, या फिर किसी परिवार में कोई ऐसा कोई ऑफर मिला है, जैसे कॉलेजों के बच्चों को ऑफर दे दिया जाता है कि स्कॉलरशिप के लिए अगर आप खाता खुलवा रहे हो तो जीरो बैलेंस पे खोल देंगे, ये एक ऑफर होता है बैंक की तरफ से। तो अगर कोई भी ऐसा खाता है जिसमें लग रहा है कि यार पैसा धड़ाधड़ आ तो रहा है, आ तो रहा है, आ तो रहा है, निकाल नहीं रहा है, तो इतना पैसा आ कहां से रहा है? अगर इस बात का डाउट है तो उस खाते को क्या कर सकता है, फ्रीज कर सकता है। अगर पैसा निकल नहीं रहा है, ओनली आ ही आ रहा है, क्योंकि आने का जो मतलब है ना वो दो नंबर का भी हो सकता है। कई बार क्या होता है, जो ये फ्रॉड का जो पैसा होता है ना, फ्रॉड ने क्या किया, किसी का अकाउंट यूज कर लिया और उसके अकाउंट में पैसा डाल रहा है। जो मालिक है उसको एक्चुअल में नहीं पता कि मेरे खाते में पैसा आ रहा है क्या, लेकिन फ्रॉड उसके खाते को यूज कर रहा है। जो फ्रॉडर है, जो चीटर है, उसके खाते को यूज करके उसके खाते में पैसा डाल रहा है। तो इन गतिविधियों को देखते हुए क्या किया जा सकता है, उसके खाता 1 जनवरी 2025 के बाद में आरबीआई उसके खाते पे भी एक्शन ले सकती है। चौथी बात बता दी, अगर कोई खाता फ्रीज हुआ है, जैसे मैंने बताया फ्रॉड का पैसा आ गया, फ्रॉड का पैसा आने के बाद पुलिस ने क्या किया, उस खाते को फ्रीज करवा दिया, खाते को फ्रीज करवा दिया, अब कोई खुलवाने के लिए आया ही नहीं है, बैंक क्या करे जब कोई खुलवाने के लिए आया ही ना, खाता फ्रीज का फ्रीज है, कोई खुलवाने के लिए आया नहीं है, मतलब उस खाते में गड़बड़ है। तो ऐसी जो बातें हैं, ये बातें जो अब लागू होने वाली है 1 जनवरी 2025 के बाद में आरबीआई आरबीआई क्या है, एक्शन ले सकता है इन खातों के ऊपर जिनमें ये वाली गलतियां मिलने वाली। एक बात और अहम है, वो आपको मैं अभी थोड़ी देर के बाद बताऊंगा, वो नई चीज हुई है और बहुत सारे लोगों का उसका फायदा मिलने वाला है और बहुत खुशखबरी है जिनके भी बैंक के अंदर खाता ना उनके लिए खुशखबरी है। पहले ये चीज दिखा देता हूं कि ये जो चीजें हैं किन किन बैंकों के ऊपर लागू होने वाली है बाय नोटिस। देखो ये जो नोटिस है ये ऑफिशियल नोटिस है और ये जो ऑफिशियल नोटिस है ना ये आरबीआई की वेबसाइट पे है, भारतीय रिजर्व बैंक, भारतीय रिजर्व बैंक है, ये वेबसाइट है आरबीआई, ये ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर और ऑफिशियल ही नोटिस है। इसका जिसको पीडीएफ चाहिए यहाँ से इसका पीडीएफ भी डाउनलोड हो जाएगा। पहली चीज तो जो चीजें मैंने आपको बताई है किन बैंकों के ऊपर लागू होने वाली है, देखो ये जो सभी है ना, सभी वाणिज्य बैंक जितने भी कमर्शियल बैंक हैं, जैसे आपका H D F C bank हो गया, icici bank हो गया, यानी कि जो अपना लोन फोन देने के जो काम करते हैं, sbi जो हो गया, पंजाब नेशनल बैंक जो हो गया, इसके अंदर मोस्टली बैंक आ जाते हैं, ठीक है, ये उन सब के ऊपर लागू है। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों को छोड़ के, यानी कि जो गांव के जो क्षेत्र से रिलेटेड जो होते हैं ना, जैसे सर्व ग्रामीण बैंक होता है, सर्व ग्रामीण बैंक जो सिर्फ गांव से एक लोकल एरिया के लिए ही होता है, तो ऐसे बैंकों को, छोटे मोटे बैंकों को छोड़ के जितने भी नेशनल बैंक हम बोल सकते हैं, कमर्शियल बैंक जो होते हैं ना, उन सब के ऊपर ये चीज़ लागू होती है। जैसे kotak mahindra bank हो गया, ठीक है, axis bank हो गया, आईसीआईसी हो गया, एचडीएफसी हो गया, तो जो बड़े बड़े बैंकों के जो हम नाम हमारे जबान पे याद रहते हैं ना, ये समझ लो ये सब कमर्शियल ही बैंक है। उनके लिए देखो चार बातें, चार की चार बातें बता देता हूं। इसमें बैंकों से अन्य बातों के अलावा ये जो है नोटिस निकाला गया है, इसमें बैंकों से अन्य बातों के अलावा उन खाता जमाओं की वार्षिक समीक्षा करने की अपेक्षा की जाती है जिसमें, अब देखो देखो देखो, एक वर्ष से अधिक समय से ग्राहक प्रेरित लेन देन नहीं हुआ है, जिनमें कोई लेन देन नहीं हुआ है, छात्रवृत्ति राशि या सरकारी योजना के तहत ना तो कोई सरकारी पैसा है ना कोई स्कॉलरशिप आई है, चाहे खाता कैसा भी हो, एक साल से लेन देन नहीं हुआ है, ना कोई भी प्रॉफिट एंटर हुआ है, इलेक्ट्रॉनिक लाभ अंतरण, ना कोई अपना ईबीटी से कुछ भी हुआ है। जमा करने के लिए खोले गए खातों को उनके कोर बैंकिंग समाधान में अलग करना ताकि ऐसे खाते निष्क्रिय हो जाने पर ये डीबीटी जमा करने की सुविधा मिल सके। और इन खाता जमाओं को ग्राहक को पता लगाने के लिए कदम उठाए जाएंगे। इनमें कुछ खाता जमाओं को सक्रिय करने के लिए परिचालन संबंधी दिशा निर्देश बैंकों द्वारा किए जाने वाले सार्वजनिक जागरूकता और वित्तीय साक्षरता अभियान जैसे ग्राहक जागरूकता उपाय भी शामिल है। यानी कि ये जो एक्शन लिया जाएगा ना, ये देखो एक्शन की डेट भी बता रखी है, कहाँ गई कहाँ गई, देखो इकतीस इकतीस दिसंबर 2024 के समाप्त होने वाली तिमाही के बाद ये सारा काम स्टार्ट हो जाएगा, पोर्टल ऑन हो जाएगा। पहले बैंक को क्या करना पड़ेगा, एक नोटिफिकेशन भी देना पड़ेगा कि आपका एक ऐसा ऐसा खाता है जिसमें कोई ट्रांजैक्शन नहीं है, तो हम इसको क्या करें, बंद करें। ये एक सुजेशन भी है। सेकंड बात देख लो, भारतीय रिजर्व बैंक के पर्यवेक्षण विभाग ने हाल ही में एक विश्लेषण किया है जिसमें पता चला कि कई बैंकों में निष्कर्षीय खाते यानी कि जो बंद खाते हैं, अदावा किए जमा की संख्या उनकी कुल जमा राशि के साथ साथ निरपेक्ष रूप से अधिक थी। देखो ये अधिक वाली बात आ गई।
जितने उन्होंने डाली है, किसी ने उनके खाते में जो पैसा डाला उससे उनकी पैसा ही ज्यादा है। इसका कारण या तो लंबे समय से निष्क्रियता या ऐसे खातों में केवाईसी का लंबित अवधि होना बताया गया। कथित तौर पर ऐसे मामले सामने आए जब ग्राहक को असुविधा का सामना करना पड़ा है। उन्होंने निष्क्रिय खातों को सक्रिय करने के लिए बैंक शाखाओं में संपर्क किया, जिसमें ग्राहक विवरणों में अनजाने में हुई गलतियों जैसे नाम में बे, बेमेल होना आदि शामिल है। तो जब ऐसे खातों की केवाईसी की गई तो फिर केवाईसी में तो फिर उनका नाम पता ही गलत है। मैंने बताया था ना आपको, जिसके खातों में गलतियां हैं तो ऐसे गलतियों को भी एक बार सुधारने का मौका दिया जाएगा। फिर तीसरी बात बता दी, इसलिए बैंकों को सलाह दी जाती है कि वे निष्कर्ष जमा खातों की संख्या को कम करने के लिए तत्काल आवश्यक कदम उठाएं। यानी कि जिन खातों में, जो मैंने आपको चार बातें बताई है ना, अगर ऐसी गलतियां हैं तो उनको देखो, खातों की संख्या को कम करने के लिए तत्काल कदम। खातों की संख्या कम करने का क्या मतलब है? खाते खत्म कर दो। ठीक है जी, अगर आपको नहीं पता मालिक कौन है तो उठाओ। अगर आपको लग रहा है कि एक साल से कोई लेन देन नहीं है तो करो खत्म। आपको लग रहा है कि यार पैसा डाला है, ज़्यादा मिला है, फ्रीज है अकाउंट, करो खत्म। तो खत्म करने के लिए कदम उठाओ। ऐसे खातों को सक्रिय करने के लिए प्रक्रिया को आसान और परेशानी मुक्त बनाएं, जिनमें मोबाइल, इंटरनेट बैंकिंग, गैर होम शाखाएं, वीडियो ग्राहक पहचान, यानी कि जितना हो सके एक बार पहले केवाईसी कर लें। यानी कि खाता बंद करने से पहले अगर कोई आता है अपना खाता दोबारा अपना रिन्यू करवाने के लिए, ट्रांजैक्शन करने के लिए, जो गलती सुधारने के लिए, तो अच्छी बात है, नहीं आता तो फिर करो खलास। डीबीटी ईबीटी आदि जैसी विभिन्न केंद्रीय राज्य की योजनाओं के लाभार्थी के खातों को उनके खातों में ऐसी डीबीटी डीबीटी राशि निर्धन जमा की सुविधा के लिए अलग किया जाना आवश्यक है। ऐसे मामले देखे गए जहां ऐसे लाभार्थियों के खाते अन्य कारक जैसे केवाईसी से लंबित हैं, पेंडिंग है और उनके कारण फ्रीज कर दिए गए हैं। बहुत सारे खातों को फ्रीज भी कर दिया गया है। भाई किसी ने आके अपना खाता आधा खुलवाया, उसके बाद उसकी केवाईसी कंप्लीट नहीं थी, बैंक ने क्या किया, दे के फ्रीज मार दिया। चूंकि ये खाते ज़्यादातर समाज के वंचित वर्गों के लोगों से संबंधित है, इसलिए बैंक ऐसे मामलों में सहानुभूति दृष्टिकोण अपनाकर खातों को सक्रिय करने की प्रक्रिया को सुविधाजनक बना सकते हैं। जैसा मैंने बताया ना आपको कि पहले बैंकों को यह भी गाइडलाइन दी है कि पहले ऐसे खातों के जो भी मालिक हैं, जो भी खाता धारक है, उनको सूचना आप दे दो कि आपको आप, आगे आपको इस खाते को एक्टिव करना है या नहीं करना है। तो अगर अगला फिर भी कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहा तो आप उस खाते को बंद करने के कदम उठा सकते हैं। चूंकि ये खाते ज़्यादातर, ये तो हो गया था अपना, खातों को सक्रिय करने की सुविधा के लिए विशेष अभियान भी उपयोजित कर सकते हैं। इसके अलावा बैंक आधार से संबंधित सेवा प्रदान करने वाली शाखाएं माध्यम से ग्राहक के आधार सुविधा भी प्रदान कर सकते हैं। ग्राहकों की असुविधा को न्यूनतम यानी कि कम से कम करने के उद्देश्य से राज्य स्तरीय बैंक समितियों में अपने अपने क्षेत्राधिकार में स्थित अपने सक्रिय रूप से निगरानी करने के लिए अलग अलग निर्देश जारी कर सकते हैं। अगर किसी को लगे कि भाई आधार कार्ड से केवाईसी कर लो तो आधार कार्ड से कर लो, अगर किसी को लगे किसी और तरीके से, किसी और तरीके से कर लो, पर जितना जल्दी हो सके जिसको एक्टिव करवाना है उनको सूचना देके और इन बाकियों को खत्म करो।
निष्क्रिय जमा खातों में कमी ला, लाने में हुई प्रगति के संबंध में बैंकों द्वारा किए गए विशेष प्रयासों की निगरानी बोर्ड ग्राहकों की सेवा समिति द्वारा। इसके अलावा बैंकों को यह भी सलाह दी गई है कि वे 31 दिसंबर 2024 को समाप्त होने वाली तिमाही से दक्ष पोर्टल के माध्यम से संबंधित वरिष्ठ पर्यवेक्षी मैनेजर को तिमाही आधार पर इसकी रिपोर्ट करेंगे। ये 31 दिसंबर 2024 तक का खेल है, यानी कि 1 जनवरी 2025 के बाद एक्शन स्टार्ट हो जाएगा। अब जो मुख्य बात है ना, वो एक चीज़ और बता देता हूँ। अभी एक बिल पास के लिए एक कानून लाने की योजना में है केंद्र सरकार, हम बोल सकते हैं मोदी सरकार हम बोल सकते हैं। उन्होंने बैंक से रिलेटेड है ना एक नियम और बनाने का सोचा है कि जो भी खाता धारक है, जो भी खाते का मालिक है, वो क्या कर सकता है, वो अपने खाते के चार नॉमिनी बना सकता है। एक, दो, तीन, चार। चार का मतलब है एक भी बना सकता है, दो भी बना सकता है, तीन भी बना सकता है, चार भी बना सकता है, चार तक नॉमिनी बना सकता है। पहले नॉमिनी का ऑप्शन एक होता था, अब चार नॉमिनी के ऑप्शन हो जाएंगे। यानी अगर किसी को लग रहा है कि मेरे चार बेटे हैं, मेरे मरने के बाद कोई ऐसा कुछ हो तो कौन सा कब्जा वब्जा कर ले, तो चार लोगों के नाम लिखवा देगा, चार नॉमिनी है। कई बार ये भी तो होता ना, हमने किसी एक आदमी को नॉमिनी बना दिया, क्या पता दोनों एक साथ मर जाएं, उसके बाद फिर कौन, यानी नॉमिनी मर गया, मालिक भी मर गया, तो अब चार लोगों के नाम डालने के ऑप्शन आ जाएंगे। पर ये जो ऑप्शन आएंगे ना, ये आएंगे आपका एक जनवरी 2024 के बाद में, क्योंकि अभी जो है वो सत्र स्टार्ट है संसद भवन के अंदर। ये बैंकिंग के रूल के अंदर चेंजिंग करने की तैयारी में केंद्र सरकार। तो ये अगर रूल आ जाता तो काफ़ी सारे लोगों को इसका फायदा मिलेगा। चार नॉमिनी अगर बनाएंगे तो अपने अकॉर्डिंग चार नॉमिनी चुन सकते हैं, ठीक है। यानी कि किसी को यह लगेगा कि जो भी मेरी जमा पूंजी है बैंक खाते में वो सही हाथों में जाएगी उसके जाने के बाद, तो चार नॉमिनी वाला ऑप्शन आने वाला। पांचवी बात ये थी। तो भाई जिसका भी खाता एक साल से अगर लेन देन में नहीं है ना, तो अपना चेक करवा लो। एक चीज़ और भी बता देता हूँ, एक्स्ट्रा अकाउंट कभी मत खुलवाना, कभी भी मत। अगर आपको ज़रूरत नहीं है उस अकाउंट की, उसको बंद करवा दो। कोई आपके खाते को किसी और तरीके से यूज कर लेगा। मैं डायरेक्टली बैंक पे उंगली नहीं उठा रहा हूँ, बहुत सारे लोग ऐसे फंसे हैं जिनके ऊपर चार सौ बीस के मुकदमे हुए हैं, जो बैंक के ही कर्मचारी थे। किसी ने किसी का पीएफ निकाल के यूज कर लिया, उसको पता था कि ये तो सरकारी आदमी का पीएफ आ रहा है, सरकारी आदमी का पीएफ आ रहा है, तो पीएफ निकाल के यूज कर लिया, बोला मैं जब मेरे पास होंगे तो इसके खाते में डाल दूंगा, इसको तो तीस साल बाद ही पैसा निकालना है। तो ऐसी चीज़ें बहुत हुई है, बहुत घोटाले होते हैं। जिन खातों में कोई लेन देन नहीं होता ना, उनका पहले फ़ायदा उठा लिया जाता है। और ये कुछ बैंक के कर्मचारी हैं जो कर लेते हैं, आए दिन हम देखते हैं। तो मैं उम्मीद करूंगा ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी इसको लाइक कर लें, शेयर कर लें, सब्सक्राइब कर लें। फिर मिलते हैं किसी कंटेंट के साथ में, उसके साथ में जो आप चाहो और आप क्या चाहते हो, कमेंट बॉक्स खुला है। तो thank you, thank you my dear. फिर भी किसी का कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स खुला है जी। थैंक यू. सब्सक्राइब जरूर कर लें ऐसी कानूनी जानकारी के लिए और बैंक से रिलेटेड जानकारी के लिए। Thank you.